तो चले अब सीधर रुख करेंगे राज़ानी भोपाल का जासीम डॉक्टर मोहन यादव महिला उद्यमी कारिक्रम में संबोधत कर रहे हैं हमारी संस्कृति की विशिस्ता है बुद्धी की देवी मा सरश्वती पूंजी की देवी मा अलक्ष्मी और सक्ति सामर्थ की देवी जगदंबा दुनिया के कई देश आगे बढ़ना सब चाहते हैं आगे उनकी अपनी भावना है लेकिन उनकी कुछ कठनाईया भी है उनकी कठनाईया सबसे बड़ी यही है बोलने के लिए, बताने के लिए हमारे सामने विशे रखेंगे हम महिला पुरुस में कोई अंतर नहीं करते हैं बराबरी पे लाना चाहते हैं और अगर अंदर जाके देखो तो इतना गए पर हम से ज़्यादा दक्यानुसी है हम से ज्यादा छोटे मन के हैं बताते क्या हैं、 ए शे क्या है चालाकी से बात करते हैं इसलिए मुझे इस बात में कभी-कभी जहासी की रानी का जो युद्ध ध्यान में आता है रानी अवंती भाई का यो युद्ध आता है जो खूब लड़ी मरदानी वो तो जहासी वाली रानी तो जहासी वाली राजनी ने जो लड़ाई लड़ी वो लड़ाई हम सबके लिए देश की स्वतंद्रता के साथ तो है ही लेकिन अगर उद्धमियों के बीच में बोलना चाहूंगा तो ये अंग्रेज देश पे कबजा करने व्यापार करने आये थे तो अभ्यापार करते करते हमारे सारे उद्धमियों का गला गोट करके उनने कबजा कर लिया अदेश के उपर तो आप बताईए सच्चे अर्थों में वो लड़ाई काई की थी उद्धम सिलता की थी न के हमारे हाथ काट करके हम उठे के हमारी धाका की मलमल को छीनने का काम जिनने किया उनसे लड़ने वाली महरानी जहसी है के नहीं हमको यह आनन्द है इसकी बदाई यह होना चाहिए आप सबको बदे देना चाहिए सच्च अर्थों में सतंत्रता के साथ उद्धम सिलता की लड़ाई थी वो एक ऐसा संगर्ष था और उनका नहीं अभी हस्त करगा की बहने हमारे बीच में आई चनेरी की महेश्वरी साड़ी महेश्वर से अब आप बताईए तीन सोवे जहनती वर्ष चल रहा है इल्या भाई का और एक सासी का अपने छोटे से राज्य में सासन कितना छोटा सा कर रहा है मैं यह सब आपके लिए इसलिए बता रहा हूं कि हम अगर उद्धमिताओं के बीच में बेठे हैं हमारी अपने सल्फ डिपेंड बेहने जो अपना स्वेम का व्यापार व्यूसाय करते वे घर परिवार को चलाते वे समाज में अगर प्रतिष्ठा हासिल कर रही है तो उनके सामने यह रिकार्ड तो होना ही चाहिए उनके यह चास तो होना ही चाहिए हमारी अपनी अहिल्या माता का तीन सोवा जन्मोत सो चल रहा है और उनने अपने जीवन काल में बहुत छोटे से औरंगाबाद के एक छोटे से गाउं से आने वाली हिल्या माता कठनाई के दोर में उनसे आदा कठनाई कोन महसुस करेगा जो विवाईक जीवन का सुख देखना चाहिए कुछ दिन में पती ने रहे बेटा था बेटा भी नहीं रहा ससूर की छाया में पूरा राज्य खड़ा हुआ होलकर राज्य मलाराव होलकर के समय वो भी नहीं रहे ना बेटा ना बहु ना ससूर ना पती अकेली एक वीडो महिला और उस वीडो महिला ने अपने सासनकाल के अंदर जो कीरती मान इस्थापीत किये वो भूतों न भविश्यती इतने बड़े-बड़े कीरती मान ऐसी मुगल सत्ता जिसने अपने सारे सनातन धर्म के मंदिर धुस्त कर दिये जिससे लड़ने का कोई भी बड़ा सासक हिम्मत नहीं कर रहा है सब तलवार ढाल करके हाथ जोड़के खड़ें ऐसे में वो अपनी सासी का महिला पांच जिलों के छोटे से राज्जी से अपने हिम्मत के भरोसे से अभी विश्वनात मंदिर में जिस भगवान की पूजा करते हैं वो जोतिरलिंग की स्थापना उनने अपने पैसों से उस सत्ता के सामने करके दिखाई यह अपनी भारती पराकरम और पुरसार्थ का और उनकी उद्धम सिलता है उनका ही नहीं सोमनात का मंदिर रामेश्वरम का मंदिर उज्जेन का महाकाल मंदिर में हर स्थान पर अपने देवस्थान को और उतने ही नहीं जो पूजा पाट करने जा रहा है अन्न छेतर का संचालन करने का काम दे रहा है अपनी प्रजा की चिंता करते हुए उनके जो उधारण हैं यह हम सबका आपका सबका आज के लिए पाथे हैं हमारे लिए मारदर्सन हैं कि हम अपने संचालन से अपने उद्धम सिलता से धन अर्जित भी करें और धन को संस्कति को बढ़ाने के लिए भी समाज के हिते सी काम अन्यचेतर सभी समाजों के लिए और रोजगार के साधन उस साधन काल में हस्त करगा कपास होता था काटन का उस कपास के अधार पर बेहनों से माईश औरी साड़ी यह जो अपने जो जिसकी जैसी लाइन बनती आज भी अपने मेंसे कोई उद्धम सिलता आप करके आ रहो बता करके हमको यह हिम्मत दिलाना पड़ती कि हमारी बेहने भी उद्धम सिलता कर रही है समाज की दृष्टी आज भी डबल मैंड है व्यात्पार वयवसाई करने के लिए पूरुस आधारिस संस्कृति देखती है तो पूरुस आधारिस संस्काल में पचाश लड़ाईया लड़ी एक भी लड़ाई नहीं हरी ये रानी दुरगावती का गोणवाना का हितियास है और उनका नहीं हमारे हैं तो रानी चनम्मा मदराज से चल के आती है एक से बढ़कर एक उधारन है दुरभाग से हमारे पाठ्ठिकरम से ये सारे गोरवसाली प्रश्ठ हटा दी है इस लड़ाई इस बात की प्रसंदता है इसलिए ह हमने कहा कि ये जो उत्सव भी हमारे मनते थी आपकी जानकारी के लिए बतादे कि Mन्दिरों के अंदर भगवान के मन्दिर केवल वह गरबगरत वाला हिस्सा है भगवान का दस बाई दस का अब महाकाल के अंदर जाओगे महा महाकाल का लगबग 200 विघा का बेल्ट है पुरा परिसर है लेकिन उसमें भगवान महाकाल का तो 15 वैं 15 वाइ 15 का गर बगर है लेकिन मंदिर की जो रचना बनती है उसका जो सभामंडब बनता एक तरह से वह रंगमंच के रूप में काम आता है अपनी सभी कला संस्कति पुष पुझसान देते थे अरे अपने समाज के कई लड़ी जगड़े हो तो उसको हल करने के लिए भी देवस्थान की जगा लगती थी लेकिन काल के प्रवा में इन पे सप्पे इनकी द्रश्टी हो जलोते मंदिर को केवल पूजा पाट का स्थान मालिया के केवल दर्सन करना रादे करश्टन बेहनों का जो अनन्द वो कहा जाएगा यह किस से छिपा और कदम कदम पर ऐसी सारे उधारन भरे पड़े पड़े हैं जिन उधारनों से अपनी संस्कति की पता का सदेव लहले हाती है आज के सवसर पर ये हमारे अपने मंत्रले के माध्यम से हमारी सरकार बनी हमने का बिलकुल हमारी बेहनों को महत्म मिलना चाहिए पहले तो माभार मालो नरेंद मोदी जी का जोड़दार ताली बजा करके हमारी सरकार लगबग 20 साल से 50% आरक्षन इस्थानी निकाई में देती थी नगर निगम, नगर पंचा, कॉपरेटिव बेंक, आनी सोसाइटियां 50% पूरे देश के बाकी राज्यों में नहीं है ये लेकिन नरेंद मोदी जी ने और बड़ा काम किया अब तो आने वाली लो अब इसे तैयारी भी कर लेना रक्षा बंदन के पावन पर बेहनों के साथ मिलकर के ये जो त्योहार मनाने का हमने सिल्सला प्रारंब किया त्योहार तो अपनी बशे 19 तारिक का है लेकिन सारे महिनों में सावन का महिना ऐसा लगता सभी मास का एक राजा राह है राजा महि और दी घटाएं जब आती है और अपनी बादल से बरदने वाली बूंदे अपने भाई को प्रेम का इसनेह लगाती लेपन लगाती है वो जो आनन्द आता है आपके माध्यम से दोनों कुल तरते हैं ससराल पक्षभी और माय का भी ऐसी वहनों को प्रणाम करता हूं और सारी बिंडों में कि कष्ट आता है हमने सारी खिड़की बंद कर दी आपका लाब डारेट आपको मिलना चाहिए सिंगल क्लिक से जिसका पैसा उस तक जाना चाहिए जब दोग धंदों को बढ़ाना तो उनको डारेट बेनिफिट क्यों नहीं देना चाहिए इसलिए उस दि प्रेम का बंदन जीवन भर एक आसरे की चाया का काम करता है इससे दुनिया के बड़े से बड़े दुस्मूनों से निपटने में बड़ी ताकत रहती है अतीत गवा है जब जब बेहनों को आशिरवाद मिला है भाई कभी पराजीत नहीं हुआ है मुझे आज के सहुसर पर आप सब को पुना बदाई देते वे भविष्ट में और भी बहुत सारे कामों के लिए कारेसला आयुजित करेंगे अभी एक सुजाओ मानी मंतरी जी का आया वा हम उस पर काम करेंगे के एक बिल्डिंग बना करके उसकी अलग-अलग प्रकार की फ्लोर में भी बेहनों को का का मुका मिल जाए इस टाइब से योजना भी बना सकते हैं तो कि आप दूर दूर प्लाड जाते हैं दूर जड़ा तकलीफ आती है तो नजदीक मिल जाए इसी प्रकार से हमारी दलित इंडियम चेंबर आफ कमर्स अंडिस्ट्री के द्वारा भी कुछ सुझाओ दिये गए उन सुझाओ पर भी गोर कर रहे हैं हम सभी वर्गों को लेके चलना चाहते किसी वर्गों नहीं छोड़ेंगे लेकिन हमारे अपने सामाज के अंदर बेहनों के और भाई के बीच में समान आउसर देते वे सबको आगे बढ़ने का आउसर मिले मेरी अपनी और से पुनश्य आप सबको रक्षाबंदन की बढ़ाएं आपका असिरवाद मिलता है